सो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा खास होगी दोस्तों, क्योंकि आज की वीडियो में मैं बताऊंगा आपको, अगर आप किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर वो एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होती है, जैसा कि आप देख पाएंगे यहाँ पर मैं टिकटॉक को इंस्टॉल करने की कोशिश करता हूँ, बट यहाँ पर जो है ये एप्लीकेशन यहाँ पर इंस्टॉल नहीं होती है। यहाँ पर आप अपनी आंखों से देख लीजिएगा। बट मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं किसी भी एप्लीकेशन को, अगर आपको भी जो है App not installed की प्रॉब्लम आ रही है। जैसे कि आप देख सकते हैं App not installed, यहां पर आपको भी कुछ इस तरह से इस प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है। तो आज की वीडियो आपके लिए ही है, मैं आपको बताऊंगा आपको कैसे इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाना है। यहां पर मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा जिनसे कि, और लाइव भी दिखाऊंगा आपको कि कैसे आप एप्लीकेशन को डाउनलोड, अ, इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। आपको सेटिंग पर चले जाना है। यहाँ पर मैं सेटिंग पर क्लिक करता हूं। अब मैं सेटिंग पर आ चुका हूं। अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ सर्च सेटिंग लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको टाइप करना है। यहाँ पर मैं दिखाता हूं आपको अननोन सोर्स, यहाँ पर आपको अननोन सोर्स जो है सर्च कर लेना है। आप देख पाएंगे जैसे ही आप सर्च करते हैं यहाँ आपके सामने ये ऑप्शन आएगा प्राइवेसी का। आप चाहे तो आपके मोबाइल में डायरेक्ट ये ऑप्शन मिल जाएगा आपको। अब आपको जो है क्या काम करना है वो मैं आपको बताता हूं, जिससे कि आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। आपको यहां पर जो है सोशल ऐप एक्सेस का ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहां पर क्लिक करना है। जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शंस आएंगे। अब यहां पर आप देख पाएंगे इंस्टॉल अननोन ऐप्स, यहां पर आप इस पर क्लिक कर दीजिए। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने सभी एप्लीकेशंस ओपन हो जाएंगी। अब यहाँ पर आपको मेन चीज क्या करनी है आप देख पाएंगे नॉट अलाउड, नॉट अलाउ, यहाँ पर सभी का नॉट अलाउ है। अब यहाँ पर आपको सिर्फ एक एप्लीकेशन को सिलेक्ट करना है, जैसे कि आप देख पाएंगे क्रोम। अब यहाँ पर जो है इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आप जो है अलाउ फ्रॉम दिस सोर्स। अब यहाँ पर जो है यहाँ पर इसको जो है, अ, इंस्टॉल अननोन ऐप्स को जो है अनेबल कर देंगे। यहाँ से अनेबल करते हैं। अनेबल करने के बाद मेन बात मैं आपको बताता हूँ, इतना काम आप कर दीजिए और उसके बाद जो है आप अपना फोन जो है यहाँ से ऑफ कर लीजिए। और सबसे मेन बात दोस्तों, यहाँ से आपने ऑफ कर दिया, उससे पहले एक और बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपको जो है अपने मोबाइल की सेटिंग में फिर से चले जाना है। एक बात का ध्यान रखिएगा, ये सेटिंग करने से पहले यहाँ पर आप सेटिंग में आएंगे तो अपने मोबाइल की स्टोरेज, आप अपने मोबाइल की स्टोरेज जो है यहाँ पर स्टोरेज चेक करते हैं। जैसे कि आप देख पाएंगे यहाँ स्टोरेज मैंने चेक की है। आप देख पाएंगे अपने मोबाइल की स्टोरेज एक बार जो है जरूर से चेक कर लीजिएगा, आपके मोबाइल में स्टोरेज है या नहीं है। और इतना काम आपने चेक कर लिया, आपके अगर आपके मोबाइल में स्टोरेज नहीं है तो आप कुछ एप्लीकेशंस या फिर वीडियोस वगैरह को जो है यहाँ से डिलीट कर दीजिए, जिससे कि आपके जो है एप्लीकेशन इंस्टॉल हो सके। तो और एक और बात का ध्यान रखिएगा, यहाँ से आप फिर से सेटिंग में चल जाइए। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आप जो है सर्च कर लीजिए प्ले प्रोटेक्ट।
यहाँ से मैंने सर्च कर लिया है प्ले प्रोटेक्ट। अब यहाँ पर आप फिर से क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आप गूगल प्ले प्रोटेक्ट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर आपके सामने जो है play store की सेटिंग्स ओपन होंगी। यहाँ पर आप देख पाएंगे सेटिंग का ऑप्शन, यहाँ पर क्लिक करना है आपको। अब यहाँ पर कुछ इस तरह से ऑप्शंस आएंगे आपके सामने। यहाँ पर इसकी जरूरत कब पड़ती है दोस्तों, अगर आप play store से एप्लीकेशन इंस्टॉल ना करके किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि आप ब्राउजर से किसी से इंस्टॉल करते हैं, तो वहाँ ऐसे में जो है यहाँ पर play store ऐसी एप्लीकेशंस को डाउनलोड होने की परमिशन नहीं देता, क्योंकि वो हार्मफुल भी हो सकती है दोस्तों। कुछ ऐसी एप्लीकेशंस होती है जिनके साथ वायरस अटैच होता है, तो ऐसे में आपके साथ कुछ भी हो सकता है। तो इसलिए आप अगर अब थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को फिर भी इंस्टॉल करना चाहते हैं किसी ब्राउजर से डाउनलोड करके, तो ऐसे में आप जो है जरूर से इन ऐप, इन सेटिंग्स को ऑफ कर लीजिए यहाँ से। जैसा कि आप देख सकते हैं टर्न ऑफ का ऑप्शन आ गया है, तो आप यहाँ से टर्न ऑफ कर सकते हैं, तो आपकी जो है ब्राउजर से की हुई जो एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल हो जाएगी। यहाँ पर मैं इसको ऑन कर देता हूँ, क्योंकि मैं बहुत ही कम चांस है कि बाहर की एप्लीकेशन को इंस्टॉल करता हूँ। अगर करता भी हूँ तो मेन बात ध्यान रखता हूँ मैं, अगर यहाँ पर हार्मफुल दिखा रहा है, इंस्टॉल होने नहीं दे रहा है, तो मैं उसके साथ धक्का नहीं करता और उसको इंस्टॉल करता भी नहीं हूँ। तो यहाँ पर आपको जो है इस यहाँ पर इस सेटिंग का ध्यान रखना है। और यहाँ पर इतना करने के बाद हमारी वो फर्स्ट सेटिंग हो चुकी थी। इन बातों का ध्यान रखने के बाद आपको यहाँ से जो है फ़ोन को ऑफ कर देना है। यहाँ पर मैं फ़ोन ऑफ करता हूँ, यहाँ पर मैंने फ़ोन ऑफ कर दिया। अब इसको दोबारा से मैं ऑन करके फिर से आपसे मिलता हूँ।
सो गाइज़ यहाँ पर हम देख लेते हैं टिकटॉक इंस्टॉल होता है या नहीं होता है। यहाँ पर हम इसको ओके कर लेते हैं, देखते हैं इंस्टॉल होगा या नहीं। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मेरा जो टिकटॉक है यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। तो यहाँ पर हम इसको कर लेते हैं ओपन। तो आप देख सकते हैं दोस्तों इंस्टॉल हो चुका है और यहाँ पर हम इसको यूज़ कर सकते हैं। आप भी ज़रूर से इस सेटिंग्स को कर लीजिएगा और यहाँ पर जो है अपने एप्लीकेशंस को एंजॉय करिएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, take care.